नमस्कार मित्रों, मैं ममता बाजपेयी भोपाल से। मेरी हरी भरी छत पर आपका स्वागत है। लीजिए मैं फिर हाजिर हूँ नए वीडियो और नई जानकारी के साथ। आप देख रहे हैं Indian terrace gardening art. आज के वीडियो का विषय सिर्फ इतना है कि आज मैं आपको कुछ नया फूल दिखाने वाली हूँ। सामने देख रहे हैं, आप अंदाज़ा लगा पाएंगे? हाँ, जो पुराने लोग हैं, पुराने गार्डनर हैं, वो ज़रूर लगाएंगे, लेकिन जो बिगिनर्स हैं उन्हें बिल्कुल अंदाज़ा नहीं होगा। और ये है haldi का फूल। आज के वीडियो में हम थोड़ी सी haldi के बारे में जानकारी लेंगे और मुख्यतः मैं आपको haldi का फूल दिखाना चाहती थी, उसी के लिए मैंने ये वीडियो बनाया है। देखिए आप, पिछली साल जब मेरे यहाँ haldi में फूल खिला था तब मैंने पहली बार उसे देखा था और मतलब मैं इतनी एक्साइटेड थी, इतनी खुशी हुई मुझे उसको देखकर। मैंने कभी कल्पना भी नहीं की थी कि haldi के पेड़ में फूल भी निकलता होगा, क्योंकि अदरक और haldi ये जो इनकी हम रूट्स खाते हैं, और जो मेरा अंदाज़ा था कि ये इनमें सिर्फ पत्ते ही रहते हैं। अदरक का फूल तो मैंने आज तक नहीं देखा, लेकिन haldi का फूल पिछली बार भी मैंने देखा था मेरे एक पौधे में। मेरे पास पिछली बार दो या तीन ही पौधे थे, इस बार मैंने थोड़े ज़्यादा लगाए हैं और इस बार भी सारे पौधों में नहीं आया। मैं आपसे हमेशा कहती हूँ ना कि करो और सीखो, तो मैं आपको अपना अनुभव बताऊँ कि मैंने जो haldi पिछली बार मेरे गार्डन में उगी थी वो मैंने यूज़ नहीं की थी, उसको उसकी गठानों को रेत में दबाकर रख दिया था बीज की तरह इस्तेमाल करने के लिए। और फिर मई और जून में, मई महीने में मैंने ये पूरी गठानें लगा दी थी। तो अब इस बार haldi ज़्यादा ज़्यादा जगह पर लगी है। तो कुछ तो मैंने नीले जो मेरे टब हैं जिनका साइज़ बहुत बड़ा है उनमें लगाया है, और कुछ मेरे पास जो पॉली बैग पड़े थे उनमें लगाया था। अभी तो आप इसके स्ट्रोक्स देखिए, आप वाइट में ग्रीन का और नीचे येलो, येलो वाइट ग्रीन का कॉम्बिनेशन। हम जितने भी कलर कॉम्बिनेशन यूज़ करते हैं पेंटिंग वगैरह में, वो हमने नेचर से ही सीखे हैं। कितना सुंदर कॉम्बिनेशन है। तो ये हाँ मैंने मई में लगा दिए थे, और जो जो छोटे पैकेट में लगे हैं उन पौधों में फूल नहीं आया। तो मुझे लगता है कि वो पौधे उतने अच्छे स्वस्थ नहीं हैं, हैं देखने में तो अच्छे लग रहे हैं। ये देखिए इस तरह ये पैकेट्स में लगे।
तो हल्दी के लिए जो साइज़ चाहिए बारह इंच के गमले में भी लग जाती है हल्दी, लेकिन पॉट बड़ा होगा तो गठाने ज़्यादा हमको अच्छी क्वांटिटी में नीचे हल्दी मिलेगी। और इसकी मिट्टी की बात करें तो इसके लिए रेत युक्त भुरभुरी मिट्टी, कोई भी पौधा जिसकी कि हम रूट खाते हैं, अदरक, हल्दी, आलू, गाजर, मूली, चुकंदर, जिनकी हम रूट्स खाते हैं उनका, उनकी मिट्टी हमें सैंडी सॉइल, भुरभुरी वेल ड्रेन्ड सॉइल होगी तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो जड़ को नीचे जाने में, आकार लेने में जगह, सॉरी, आकार लेने में आसानी होगी तो जड़ बड़ी बनेगी। यदि मिट्टी काली टाइट चिकटा मिट्टी होगी तो रूट कम मिलेगी। तो वही मैंने किया, अदरक और हल्दी जब भी लगाई है तो मैंने इसमें धान की भूसी और थोड़ी सी रेत, भुरभुरी मिट्टी मैंने बनाई है। ये देखिए, ये पैकेट में लगे पौधे हैं, देखने में तो स्वस्थ दिख रहे हैं पर इनमें एक में भी फ्लावरिंग नहीं हुई है। सारी फ्लावरिंग उन्हीं पौधों में हुई है जो टब में लगे हैं। हल्दी को लेके मेरा बहुत साल का अनुभव नहीं है, आप में से किसी का हो तो आप ज़रूर बताएँ। एक्चुअली तो मैं ये दूसरी साल उगा रही हूँ हल्दी, और पिछले साल मेरी अच्छी ढाई सौ तीन सौ ग्राम हल्दी हो गई थी दो पेड़ों में, और एक में फूल भी आया था, तब मैं बहुत खुश हुई थी क्योंकि इसका फूल सच में बहुत सुंदर रहता है और हफ्ते दस दिन तो ये टिकता है। बाकी मुझे ये नहीं पता कि इसका बीज भी बनता है क्या, क्योंकि जब फूल होता है तो फर्टिलाइजेशन होता होगा, पर मैंने हल्दी का बीज तो गठान की तरह ही देखा, ऐसे कोई सीड मिला नहीं कभी। तो जो लोग बड़े पैमाने पर हल्दी की खेती करते हैं या जिन्हें इसका अनुभव है वो ज़रूर मुझे बताएं कि क्या इसका, इस फूल का कोई बीज भी बनते हैं या ये कुछ पौधों में नहीं आया तो क्यों नहीं आया और कुछ में क्यों आया, क्या इसका हेल्थ से कुछ रिलेशन है। देखिए आप एक बार शेप फिर से, ऊपर की पंखुड़ियाँ अलग हैं, नीचे नीचे जो पंखुड़ियाँ हैं इनमें देखिए ऐसे लगता है जैसे एक किसी ने मुंह खोला और पीली जीभ निकाल दी और ऊपर दो दांत हों, अंदर चींटे भी हैं तो निश्चित पराग होगा। प्रकृति की ही क्या कहेंगे अद्भुत रचना। हल्दी मैं क्यों लगाती हूँ? मैं फसल मसाले के लिए नहीं लगाती, हल्दी के थ्रू मैं बायोडाइवर्सिटी क्रिएट करती हूँ। जब आपके बगीचे में कुछ मेडिसिनल प्लांट होते हैं तो उससे कीट अटैक कम होता है, पेस्ट मैनेजमेंट हो जाता है। तो मैं उसी उद्देश्य से एलोवेरा, तुलसी और मरुआ दोना, हल्दी, और भी अश्वगंधा वगैरह एक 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 पेड़ मेडिसिनल प्लांट डाल के रखती हूँ। हालांकि मेरे पास जगह बहुत कम है और ये देखिए मैंने इसमें दो गठानें डाली थी और वो इतनी फैल गई हैं कि पूरा टब भर लिया है। इसमें पहले लौकी की बेल थी जो मैंने अब उखाड़ दी, लेकिन बेल उखाड़ने के बाद भी मुझे जगह नहीं मिली है, टब खाली नहीं हुआ है। तो कैसा लगा आपको ये haldi का फूल और ये haldi की फसल, कमेंट करके ज़रूर बताएं। और यदि आप में से किसी का haldi को लेके कुछ और भी एक्सपीरियंस हो, इस फूल से संबंधित कुछ और जानकारी हो तो वो भी मुझे बताएं। और जुड़े रहें मुझसे। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।